शहरों के बाद गावों में कोरोना की दूसरी लहर ने अपना खूप कहर बरपाया। इस लहर में गावों ना सिरफ खासी जुकाम बुखार से बहुतायत की संख्या में लोग संक्रमित हुए बलकि ऑक्सिजन की कमी से सेक्डू लोगों की सांसे भी तूड ले। अभी हाल ही में हुए पंचायद चुनाओं में पताउंजा से निर्वाचित प्रधान ने ग्राम पंचायद को कोरोना संक्रमर से मुख कराने की ठानी है शपद में लिए गए संकल्प को पूरा करने के लिए सनिवार को उन्होंने पूरी ग्राम पंचायत को सेलिटाइस कराया प्रधान के इस कदम की ग्राम पंचायत वासी खूब सा रहना कर रहे हैं आपको बता दें कि मिश्रिक ब्लोक की ग्राम पंचायत पताउजा से स्वरगी नरेंदर पाल मिश्रा की पतनी मुण्णी देवी ग्राम प्रधान चुनी गई है अब संकल्प को पूरा करने के लिए उन्होंने ग्राम पंचायत की गली और महलों को सेनिटाइज कराने की मुहिम छेड़ दिये है प्रधान ने बताये कि सबसे पहले गाउं के चारों तरफ सेनिटाइजर का छड़काओ किया गया उसके बाद गाउं के गली महलों से होते हुए गाउं के मंदिर गाउं की पस्ती में सेनिटाइजर का छड़काओ कराया जागरूप करते हुए उन्हें ग्रामीडों को मास का प्रयोग करने की नसीहत दी है उन्होंने कहा कि सभी अपने घर के गेट के पास एक सेनिटाइजर रखें जिससे परिवार का वेक्त जब भी घर के अंदर आए तो आप पहले उस सेनिटाइजर से अपने हाथ को सेनिटाइज करें खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया